सब्सक्राइब टो चानल बा क्लिकिंग दे सब्सक्राइब बॉटन क्लिक दे बेल बाटन एंजोई दे लेरेस अप्लोड फ्रम आर चानल नाउ सी कोशन 20 20 के अंदर दो पार्ट सें A & B तो वन वाइवन इनी सॉल करते हैं डिफाइन मोमेंटम स्टेट इस एसाई मोमेंटम को डिफाइन करना है और उसकी एसाई उनिट बताना है सो मोमेंटम आप जानते हैं is a vector quantity that is the product of the mass and the velocity of an object or particle सो मोमेंटम is nothing but the product of mass and its velocity और एसाई उनिट क्या हो जाएगी मोमेंटम is kilogram meter per second सिंस मोमेंटम आप शान चुके हैं कि mass को velocity से multiply कराते हैं जो कि kilogram meter per second जो है आ जाती है इसाई अब दी पार्ट को हम सॉल करते हैं अब flower pot drops from the edge of the roof of a multi-story building एक multi-story building की edge से एक flower pot को drop किया जाता है तो कभी भी किसी भी object को जब drop करते हैं तो initial velocity ही 0 हो दे calculate the time taken by the pot to cross up particular distance AB of height 2.9 meter एक particular distance AB जिसकी height कितनी है 2.9 meter and the upper point A being 19.6 meter और upper point जो A है वो 19.6 meter दूर पर है below the roof से तो situation जिस तरह किये मैं आपको बता देता हूं यह एक multi-story building है like this is a multi-story building और इस multi-story building के से हम क्या करते हैं एक flower pot को drop करते हैं एक flower pot को drop हम नहीं किया तो इसकी initial velocity u is equal to 0 हो जाएगी अब 19.6 यहां पर 19.6 meter below यानि यहां से यहां तर कितना distance है यह 19.6 meter नीचे एक distance है एक point है और फिर जो है A से B तक पर्टिकुलर जो है यह आप देख सकते हैं यह height जो cross करनी है और यह height कितनी है this is 2.9 meter यह आपको बताना है कि A से B कर पास होने में कितना time लेगी गा यहां पर यह time आपको बताना है तो यू इसकी मैं 0 ले लेता हूं देखिए A point पर आते आते उसकी velocity increase हो जाएगी बिकास नीचे की तरफ जो है gravity लग रही है 9.8 meter per second square से acceleration due to gravity होगा तो अब velocity increase हो जाएगी वो मैं VA ले ले लिका हूं अब हम calculate करते हैं इन्हें किस तरह से calculate करेंगे C सिंस हम जानते हैं कि V square minus U square is equal to 2AS होता है तो मैं यहाँ पर VA क्योंकि initial velocity यहाँ यहाँ ले रहा हूं और final velocity VA ले रहा हूं अब आप यहाँ देखें VA square निकालेंगे तो यह क्या आजाएगा minus के U square U square यहाँ 0 square आपने डॉप किया है तो initial velocity 0 होगी इन्टू में 2 इन्टू 9.8 इन्टू में 19.6 तो यह कितना आजाएगा 19.6 इन्टू 19.6 आ गया VA square तो VA यहाँ पर आप इसली बता सकते है 19.6 मीटर जो है पर मीटर पर सेकिंड यह velocity at A है अब आपको velocity at B अगर बताना है तो same equation का हम यूज कहेंगे अब final velocity velocity at B हो जाएगी minus initial velocity आप velocity of A को लेगी क्योंकि जब A point पर पहुंचा और B point को आप final ले रहें तो A की velocity VA initial और B की velocity VB final हो जाएगी square is equal to 2A s2 में ले लेता है और s2 जो distance है nothing बट यह 2.9 मीटर वाले distance को s2 ले रहा हूँ अब यहाँ पर देखे VB आपको यहाँ पर calculate करेंगे VA 19.6 का square is equal to 2 into 9.8 s2 कितना हो जाएगा 2.9 यह आपका आ जाएगा calculation जब आप करेंगे तो VB square यहाँ पर 19.6 को जब आप square कराएगे तो यह 384.16 आ जाएगा देन उसके बाद 2 into 9.8 into 2.9 यह आपका जो आएगा 56.8 फोल और उसके बाद यह यहाँ जाके plus हो जाएगा तो VB square जो आजाएगा 441 आपका आएगा और VB जो आजाएगा 441 का square root क्या होता है 21, 21 meter per second अब आप जानते हैं कि final velocity V is equal to क्या होता है यह initial velocity plus acceleration into time तो final velocity मैं VB मानदा हो initial velocity जो है VA मानदा हो और यहाँ पर acceleration due to gravity into time from A to B यह हो जाएगा तो इस case में VB आपने 21 minus V8 जो है 19.6 upon में 9.8 जो है यह acceleration यानि कि VB minus VA upon में A जो आजाएगा वो time from A to B यह आपने निकाला और यह time A to B जब आप निकालेंगे जो है final जो आएगा मैं इसे इंकाल देता हूँ 0.143 seconds जो है time from A to B यह आपने calculate कि है